सब्सक्राइब कीजिए dhyeya ias चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूँ Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे अपने डेली कर्रेंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर, जैसा कि हम लोग कुछ दिन पहले किया करते थे। कल के वीडियो पर जो आपने सकारात्मक अभिव्यक्ति दिखाई उसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हम बात करेंगे अपने जो डेली कर्रेंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर, उसमें हम तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला जो टॉपिक आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वह है प्रकृति में हस्तक्षेप और महामारियों का प्रकोप। देखेंगे आखिर कोरोना वायरस के साथ साथ ऐसी कौन सी महामारियां हैं जिनका संबंध प्रकृति में बढ़ते हुए मानवीय हस्तक्षेप से जोड़ा जा रहा है। वहीं जो दूसरी खबर होगी उसमें हम बात करेंगे covid 19 के वैक्सीन का जो टेस्ट होगा वह डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में क्यों होगा और उसको लेकर किस प्रकार की वैश्विक प्रतिक्रिया दिखाई दे रही है, अर्थात क्या एक गरीब देश में जो है कि इस प्रकार के वैक्सीन का टेस्ट किया जाना नैतिकता के खिलाफ है या फिर सही है, इस पर हम बात करेंगे। वहीं जो हमारी तीसरी खबर होगी उसमें हम बात करेंगे प्राइवेट हेल्थ सेक्टर की वर्तमान आवश्यकता, अर्थात कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जो सरकार ने कदम उठाए हैं उसमें कौन-कौन से और भी कदम उठाए जा सकते हैं। तो इन्हीं तीन टॉपिक को मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा। तो ये एक-एक करके हम इन खबरों का विश्लेषण प्रारंभ करते हैं। जो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है प्रकृति में हस्तक्षेप और महामारियों का प्रकोप। तो दरअसल ये टॉपिक चर्चा में क्यों है, वह इस वजह से है कि ऑस्ट्रेलिया के जो प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन, जिनका फोटो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इन्होंने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र और डब्ल्यू एच ओ अर्थात वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से चीन में चल रहे वेट मार्केट के खिलाफ कार्रवाई करने का आग्रह किया है, विनती की है और इसके लिए कदम उठाने का भी इन्होंने बात कही है। तो ये देखिए आपके एक तरफ इमेज दिखाई दे रही है, यह ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं और दूसरे तरफ एक जो है कि पिंजड़े टाइप की आकृति है जिसमें कुछ प्राकृतिक जीव बंधे हुए हैं अर्थात रखे गए हैं। तो दरअसल इन्होंने ऐसा इस वजह से कहा है क्योंकि जो वेट मार्केट है यही वह जगह माना जाता है जहां से कोरोना वायरस फैला और यह जो मार्केट है पुनः जो है कि खुल गया है। और ये मार्केट कहाँ पे है, चीन के वुहान शहर में स्थित है। और दरअसल इसको वेट मार्केट इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर अनेक प्रकार के जीव जो कि कई जीव तो ऐसे हैं जो अपने प्राकृतिक आवास तक में नहीं मिलते, जिनका व्यापार जो है कि प्रतिबंधित है, ऐसे भी जीव आपको यहाँ पे वेट मार्केट में मिल जाएंगे। लेकिन इसका जो वेट मार्केट जो नाम पड़ा है वो इस वजह से पड़ा है कि आपने देखा होगा कि जो भी मीट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री होती है, जो मार्केट होता है, उसमें क्या होता है कि बार बार उनको, उन जीवों को, उनकी खाल को धुला जाता है तो उससे पानी निकलता रहता है। उनको जब काटा जाता है बहुत बड़ी मात्रा में ब्लड निकलता है, उसको साफ किया जाता है। और ठीक इसी तरह से जो कि बर्फ़ जो होता है तो बर्फ़ के माध्यम से मांस को लंबे समय तक सड़ने गलने से बचाया जाता है। इन सभी क्रियाओं से क्या होता है, इस प्रकार के जो मीट प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के जो क्षेत्र होते हैं, मार्केट होते हैं, यहाँ पर रोड पर, सड़क पर, नालियों में पानी भरा रहता है, तो इसी को बोला जाता है वेट मार्केट। वेट का मतलब होता है आर्द्र मार्केट, अर्थात ऐसा क्षेत्र जहाँ पे पानी भरा रहता है। तो दरअसल होता क्या है कि ये जो मार्केट है, इसलिए मार्केट जो है कि पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर जितने भी दुर्लभ जीव होते हैं, जैसे देखिए आपकी स्क्रीन पर लिखा दिखाई दे रहा है कि आप यहाँ पर अजगर, कछुआ, गिरगिट, चूहा, चमगादड़, और पेंगोलिन, लोमड़ी के बच्चे, जंगली बिल्ली, मगरमच्छ आदि का मांस जो कि आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि अन्य कहीं मार्केट में प्राप्त नहीं कर सकते। साथ ही साथ यहाँ पर मछली, सी फूड जो समुद्र से पाए जाने वाले जिनको आप भोजन के रूप में यूज करते हैं, उसका बहुत बड़ा यह मार्केट है। और यह मार्केट यहीं से माना जाता है कि यहाँ पे जो कोविड जो नाइन्टीन बीमारी है, जो कोरोना वायरस की ये जो बीमारी है, ये दरअसल यहीं से उत्पन्न हुई थी। आपने कई थ्योरी देखा होगा कि माना जाता है कि यह जो वायरस है चमगादड़, कुछ लोग इसको सांप से जोड़ते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें एक चीज़ है वह वह है कि इंसानों ने जो है कि प्रकृति के कुछ ऐसे जीवों का भोजन के रूप में प्रयोग किया है जो कि सामान्यतः नहीं होता, और उस तरह से जानवरों को होने वाली ये जो कोरोना बीमारी है, कोरोना वायरस की जो बीमारी है, सामान्यतः पहले जानवरों में देखी जाती रही है, अब वह मनुष्य में आ गई। वह कैसे आई? क्योंकि आपने क्या किया, उनका प्रयोग किया। आपने का मतलब यहाँ चीन के लोगों से है। तो दरअसल इन्होंने जब ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री ने इस प्रकार के स्टेटमेंट दिया है तो इसको लेकर कई प्रकार की वैश्विक प्रतिक्रिया दिखाई दे रही है। तो ये जो प्रतिक्रिया है इस पे मेरा जहाँ तक मानना है कि सभी देशों को एकजुट होकर चीन के खिलाफ खड़े होने की आवश्यकता है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पहली बार कोरोना वायरस का प्रकोप जो है कि चीन के द्वारा उत्पन्न किया गया है। इससे पहले भी अगर आप देखें तो कोरोना वायरस, जिसका नाम सार्स बीमारी के रूप में आप जानते हैं, वर्ष 2001, 2 और 3 में चीन में अपना घातक प्रभाव दिखा चुकी है उस समय भी लगभग जो है कि 700 से 800 लोगों की मृत्यु हो गई थी। ठीक यही कंडीशन वर्तमान समय में हुई और जहाँ से बीमारी का जो एपिसेंटर था, जहाँ से यह बीमारी पूरे विश्व में फैली, चीन तो अब इससे जो है कि उबर चुका है लगभग लगभग और इसने फिर से इस मार्केट को ओपन कर दिया है। तो क्या पता, क्या इसकी गारंटी है कि आने वाले समय में फिर से इस प्रकार का कोई वायरस यहाँ से प्रोड्यूस नहीं होगा। हालांकि कई प्रकार के अन्य थ्योरी हैं कि इस वायरस को चीन के जो है कि किसी लेबोरेटरी में बनाया गया है। चीन का कहना है कि यूएसए के किसी मिलिट्री लेबोरेटरी में बना था, वो अलग चीज़ है। लेकिन जो अधिक मान्यता है वह क्या है कि यहीं के वुहान मार्केट में, ये जो वेट मार्केट है, यहीं से संक्रमण फैला। अब देखिए चीन में तो आप देख पा रहे होंगे कि केसेस रुक गए हैं, लेकिन आप अमेरिका को देखिए, आप कनाडा को देखिए, आप यूरोप के देशों को देखिए, आप जो है कि ईरान को देख लीजिए, अन्य देशों को देखिए, तो सभी देशों की इस समय अर्थव्यवस्था बिल्कुल चौपट हो चुकी है। ऑस्ट्रेलिया जिसके पास एक पर्यटन का काफ़ी अच्छा स्कोप है और जो पर्यटन से बहुत बड़ी मात्रा में अपना जो है कि अर्थव्यवस्था को गति देता है, वो भी इससे प्रभावित हुआ है। तो इसीलिए उसने कहा कि इस प्रकार के अगर मार्केट खुलते रहेंगे तो ये आने वाले समय में भी चुनौती उत्पन्न कर सकते हैं, इसलिए उसने इस प्रकार की अपील की है। हमें थोड़ा सा यहाँ पे प्रकृति के संबंध को समझना है। दरअसल क्या हुआ, मानव अपने विकास और अपनी इच्छा की पूर्ति के लिए वर्तमान समय न सिर्फ जंगलों और जीवों के आवासों की क्षति पहुंचा रहा है, बल्कि उनका बड़ी मात्रा में शिकार भी कर रहा है। हमें थोड़ा सा कुछ बीमारियों पर नज़र डालना चाहिए, जैसे इबोला वायरस के नाम सुना होगा, इबोला बामा जो बीमारी आई थी वो भी एक महामारी के रूप में कन्वर्ट हो गई थी, स्वाइन फ्लू, बर्ड फ्लू, अभी हंता वायरस, मंकी डिजीज, अनेक बीमारियों का जिनका आप नाम ले सकते हैं उनको देखिए। इन सभी बीमारियों में एक चीज़ जो कॉमन दिखाई देगा वह क्या दिखाई देगा कि वह किसी जानवर से इंसानों में आए, अर्थात वो जानवरों में होते थे और जानवर जब तक जानवर के संपर्क में रहता कोई दिक्कत नहीं होता। हम क्या करते हैं कि उसी जानवर को जो संक्रमित है या फिर उसके संपर्क में आने वाले किसी जानवर के हम संपर्क संपर्क में आते हैं और बीमारी क्या होती है व्यक्ति तक पहुंच जाती है। और वर्तमान समय की जो बीमारी है, जहां तक मेरा जो मानना है, मैंने अपने जीवन में इस प्रकार की किसी बीमारी की अभी तक कल्पना तक नहीं की थी, देखने की तो बात छोड़ दी, और ना ही आपने कभी किया होगा। हम लोगों को यही पता था कि कोई बीमारी आएगी और उसका आसानी से हम लोग उसको टैकल करें, लेकिन वर्तमान जो समय है ये, ये एक तरह का एक अलार्मिंग टाइम है, एक ऐसा समय है जब सभी देशों को अब रुक कर सोचना चाहिए कि आखिर उनकी जो एक्टिविटी है वह पर्यावरण के अनुकूल है या नहीं। अर्थात जो हमारी दिनचर्या बन चुकी है, जो हमारी हैबिट बन चुकी है, उससे प्रकृति पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ रहा है, इस पर हमें सोचने की ज़रूरत है।
खैर, तो इसीलिए यह जो टॉपिक है इसलिए काफ़ी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। हाल के समय में आपने देखा होगा कि जंगलों का विनाश बढ़ा है, जो कि जंगलों वाले क्षेत्रों में जंगल को काट कर वहाँ से मिनरल्स निकाला जा रहा है, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन विकसित किया जा रहा है, वहाँ पे लोगों को बसाया जा रहा है। अर्थात यह माना जाता है कि जंगल जब तक है वह एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर हम विकास कर सकते हैं। लेकिन इसी गतिविधि ने क्या किया है, अर्थात चाहे जंगल हो, चाहे जल वाला क्षेत्र हो, झील हो, तालाब हो, कोस्टल एरिया हो, कोई भी एरिया हो, उसमें व्यक्ति का क्या कर रहा है, इतना ज़्यादा हस्तक्षेप कर रहा है और इसी हस्तक्षेप के कारण जीवों का आवास जो है कि उसको क्षति पहुँच रही है और वह अपने आवास से बाहर व्यक्तियों के संपर्क में आ रहे हैं और व्यक्ति अब अंदर तक प्रवेश करके उनके आवास में प्रवेश करके उनको अपना पौष्टिक आहार का एक स्रोत मानने लगा, जबकि यह गलत है। देखिए, अगर आप मांसाहारी हैं, मांस खाते भी हैं, तो आप यह तर्क नहीं दे सकते कि चूंकि सभी जीवों को खाने के लिए ही भेजा गया। फॉर एग्जाम्पल, इंडिया में कुत्तों को नहीं खाया जाता, लेकिन कुत्तों की संख्या इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ गई है कि वो आपके घर में घुसकर आपको परेशान कर रहे, राइट। तो ठीक इसी तरह से प्रकृति ने कुछ चीज़ों के लिए आपको कहा कि आप खा सकते हैं, कुछ नहीं खा सकते। हाँ, ये ज़रूर है कि किस, किसी किताब में ऐसा कुछ नहीं लिखा है, लेकिन फिर भी अगर आप इस चीज़ को समझिए तो आपको ये समझना चाहिए कि हर चीज़ आपके उपभोग के लिए नहीं है। अर्थात वर्तमान समय में हमें क्या करना है कि जो हम जैव विविधता का जो हम जो है कि दोहन कर रहे हैं, जो हम प्राकृतिक आवास, चाहे वो किसी प्रकार के हों, स्थलीय हों, जलीय हों या जो फिर कोई क्षेत्र हो, जिसको जिस तरह से हम उसका प्रयोग कर रहे हैं वो हमारे लिए काफ़ी घातक कंडीशन में पहुंच गया है। जैसे अगर हम एयर पोल्यूशन को लेकर बात करें तो आपने एक चीज़ देखा, लॉकडाउन की वजह से जो कि वायु प्रदूषण जो है कि कम हुआ है। इसका मतलब क्या है कि जब हम अपने डेली रूटीन में होते हैं तो हम बहुत बड़ी मात्रा में ऐसे गैसों का उत्सर्जन करते हैं जो कि नहीं किया जाना चाहिए था, और इसके वजह से क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। और देखिए, हम लोगों को जब मजबूर करके घरों में बैठा दिया गया तो हम लोगों ने क्या किया कि जो है कि प्रकृति अपने आप अपने आप को फिल्टर कर ले रही है और ये देखिए कितना अच्छा वातावरण हो चुका है। तो कुल मिलाकर इस समय हमें यह सोचने की ज़रूरत है कि आखिर हम ऐसी बीमारियों को बुलाने के लिए इन जीवों के आवासों की क्षति ना पहुंचाएं, चाहे वह एक्टिविटी कोई भी हो। आप उसमें पचासों एक्टिविटी का नाम ले सकते हैं, उनको मैं नहीं लूँगा। जैसे मान लीजिए माइनिंग है, ट्रांसपोर्टेशन है, टूरिज्म है, कुछ भी आप ले सकते हैं। सबसे क्या होता है, इन चीज़ें हन, जो है कि प्रकृति का हनन होता है। इसलिए ऑस्ट्रेलिया का यह कदम सभी देशों के लिए स्वागत योग्य होना चाहिए और इस प्रकार के सभी मार्केट, चाहे वह किसी भी देश में हो, उन पर प्रतिबंध लगाया जाना चाहिए।
लेकिन इसके साथ एक चीज़ और ध्यान देने की ज़रूरत है, ना सिर्फ इस प्रकार के मार्केट पर जो है कि हमें प्रतिबंध लगाने की ज़रूरत है, बल्कि सभी देशों को अपने जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम अर्थात वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो उन्होंने बना रखे हैं, साथ ही साथ उन्हें जो फॉरेस्ट एक्ट बना रखे हैं, उन पर भी पुनर्विचार करने की ज़रूरत है। जैसे मैं ऑस्ट्रेलिया का एग्जाम्पल ही ले रहा हूँ, ऑस्ट्रेलिया में भी आपने देखा भी कुछ समय पहले जो है कि जब ऑस्ट्रेलिया में आग लगी थी तो वहाँ पर दस हज़ार ऊँटों को मार दिया गया। यह भी किसी भी तरह से जो है कि क्या होता है, मानवीय प्रकृति नहीं कही जा सकती। अब आप कहेंगे कि चूंकि ऊँट उनके घरों में आ जा रहे थे, लोगों के पानी पी जा रहे थे, मानव और पशु संघर्ष बढ़ रहा था, लेकिन वो इस वजह से बढ़ रहा था क्योंकि व्यक्तियों ने क्या किया, उनके आवासों में, उनके घरों में प्रवेश किया। खैर अलग मुद्दा है, लेकिन इसी तरह से हमें हर देश को, हर राज्य को ये सोचने की आवश्यकता है कि जिस तरह से हम लोग इस तरह से हस्तक्षेप कर रहे हैं यह ठीक नहीं है। तो स्टूडेंट, यह जो टॉपिक था इसमें हम लोगों ने डिस्कस किया कि कैसे अगर हम प्रकृति में हस्तक्षेप नहीं करेंगे तो हम इन बीमारियों के संपर्क में नहीं आएंगे। हम बात करते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर, जो कि प्राइवेट हेल्थ सेक्टर की वर्तमान की आवश्यकता है। आपको पता है कि कोरोना वायरस की वजह से लगभग बारह लाख लोग संक्रमित हो चुके हैं, पैंसठ हज़ार लगभग लोगों की मृत्यु हो चुकी है और पूरे विश्व के साथ साथ भारत में भी इसका प्रसार तेज़ी से हो रहा है। इसको रोकने के लिए भारत ने जो है कि लॉकडाउन का सहारा लिया है और बहुत से कदम उठाए हैं। मैं उन जो सरकार के द्वारा उठाए गए कदम हैं मैं उनको रिपीट करके आपको परेशान नहीं करूंगा। मेरा मानना है कि कुछ और कदम उठ-, उठाए जाने की आवश्यकता है और यह आपके लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब भी आप किसी चीज़ को देख रहे हैं तो थोड़ा सा आपको भी रुक कर सोचना चाहिए, समझना चाहिए क्या सभी जितने भी विकल्प थे अपना लिए गए हैं कि नहीं। मैं यहाँ सभी विकल्प का जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी कुछ टॉपिक्स में डिस्कस करूँगा। सबसे पहले हमें तो इस बीमारी से यह सीख लेने की आवश्यकता है कि हमारा जो हेल्थ सेक्टर है अभी बहुत पिछड़ा हुआ। बहुत पिछड़ा हुआ का मतलब यह है कि अभी हमें अपने हेल्थ सेक्टर को काफ़ी आगे बढ़ाना है। फिर आप कह सकते हैं कि इटली जिसका जो है कि हेल्थ सेक्टर वर्ल्ड वाइड जो है कि फेमस है, वहाँ पे ऐसा, तो देखिए इटली और ईरान दो, अ, इंडिया और ईरान, इन सभी में अलग-अलग कंडीशन है। अगर हम केवल इंडिया और जो है कि इटली की ही तुलना करें तो इटली के लोग हैं वह बहुत स्वतंत्रता प्रिय हैं, किसी प्रकार के रिस्ट्रिक्शन को नहीं मानते, उनका विश्व के साथ जुड़ाव ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा लोग ट्रेवल करते हैं, वह उनका जो है कि एडवेंचर से लेकर, अ, जो है कि, अ, कहीं घूमने का शौक बहुत ज़्यादा होता है, स्वाभाविक है। तो उन्होंने अलग कल्चर से अपने आप को ढाल रखा है, तो उन्होंने कुछ लापरवाहियाँ की और लापरवाहियों की वजह से उनके साथ ऐसा हुआ है। कुल मिलाकर जो वर्तमान समय में अगर आपने एक चीज़ देखा हो कि जिस दिन लॉकडाउन की घोषणा हुई, हमारे यहाँ श्रमिकों को आप देख लीजिए, मजदूरों को देख लीजिए, कितनी दयनीय स्थिति, अ, बन आई थी। तो कहीं ना कहीं हमें यह इंश्योर करना होगा कि जो हमारा अभी हेल्थ सेक्टर है उस हेल्थ सेक्टर को हमें हर कंडीशन के लिए तैयार करना होगा। अर्थात जिस प्रकार की महामारी आई है, समय के साथ हमें अगर हम इस चीज़ को याद रख के कि हमें इस प्रकार की महामारियों से निपटना है, अभी से तैयार होंगे तो हम लोग अच्छा कर पाएंगे। इसलिए थोड़ा सा हमें देखना है। वर्तमान में हम अगर हम देखें तो कोरोना की टेस्टिंग किट हमारे पास काफ़ी कम है। हमारे पास पीपी का अभाव है। पीपी का मतलब होता है पर्सनल प्रोटेक्शन। जो आपने देखा डॉक्टर्स को जो कपड़े चाहिए होते हैं, उनको जो मास्क चाहिए होता है, उनको जो है कि ग्लव्स चाहिए होते हैं, उनको जो है कि ग्लासेस चाहिए होते हैं, तो इनका अभाव है। वेंटिलेटर और बेड का अभाव है। और सबसे बड़ी बात तो छोड़ दीजिए, आप एक चीज़ देखिए, आपके यहाँ अस्पतालों की बहुत कमी है। अस्पताल है भी तो उनमें बेड की काफ़ी कमी है, बेड है तो उसमें सफाई की कमी है, कहीं आपको पानी नहीं है, कहीं जो है कि सफाई की व्यवस्था नहीं है, कई प्रकार की चुनौतियां हैं। तो इनको हमें ये समझना होगा कि कोरोना से लड़ते हुए ही हमें इनको इतना इन्हेंस कर लेना है जिससे आने वाले समय में इस प्रकार की हर चुनौती से हमें निपट सकें। दूसरे स्तर पर हमें थोड़ा सा स्वास्थ्य के बजट को बढ़ाना, बढ़ाने की ज़रूरत है। जैसे शिक्षा और स्वास्थ्य जो होते हैं काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं ह्यूमन रिसोर्स के विकास में। वर्तमान समय की अगर हम चीज़ को देखें, आप, मैं बस इतना कहूँगा कि आप देखिए कोरोना वायरस है और कोरोना वायरस की वजह से किस प्रकार की भ्रांतियाँ आपके चारों तरफ, मेरे चारों तरफ और किस प्रकार का लेवल, समझने का लेवल आपके चारों तरफ है, आप खुद देख के लगाइए। आप किसी से अगर कोरोना वायरस पर आप बात करेंगे तो आप खोपड़ी पकड़ लेंगे कि इस व्यक्ति को भले कोरोना ना हुआ हो लेकिन इसका दिमाग जो है कि ज़रूर ख़राब हो चुका है। कारण क्या है कि हमारे पास जो अशिक्षा है और अशिक्षा के कारण जो हमारे स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता है काफ़ी कम है। अमेरिका में अगर हम देखें तो अमेरिका में एक गरीबी का जो स्टैंडर्ड वो क्या है कि कोई व्यक्ति है किसी मेडिकल स्टोर पर जाए, बॉटल ले, कोई सिरप ले, कोई मेडिसिन ले ले, उसको पता चल जाए कि मेडिसिन किस लिए यूज की जाती है, किस लिए खाई जाती है, इसका क्या-क्या प्रयोग हो सकता है। तो वह एक जो है कि वहाँ पर एक लेवल माना जाता है अशिक्षा का। मैंने गरीबी बोल दिया, उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। तो कहीं ना कहीं देखिए आप भारत में देखिए और वहाँ पर देखिए, तो इससे क्या हो रहा है कि हम अगर किसी व्यक्ति को समझा रहे हैं कि आप कोरोना से कैसे बच सकते हैं, तो व्यक्ति क्या है, वो अपने तर्क दे रहा है। वो कह रहा है कि मैं लहसुन खा के, मैं प्याज खा के, मैं जो है कि कुछ करके, मतलब अजीब अजीब सी चीज़ें। तो हमें थोड़ा सा क्या करना है, अगर हम शिक्षा और स्वास्थ्य का बजट बढ़ा देंगे तो आने वाली जो जनरेशन है उस पर हमारे आने वाले समय में अपने आप खर्च बढ़ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, बचपन अगर किसी परिवार में सभी लोग पहले से स्वस्थ हों तो आने वाले समय में उनको बीमारियों पर होने वाले खर्च से बच जाते हैं। अर्थात इनिशियल प्रारंभिक स्टेज पे कम खर्च से आप क्या कर सकते हैं, अपने आप को दुरुस्त कर सकते हैं।
तो अब देखिए, एक तो बजट बढ़ाने की आवश्यकता है, साथ ही साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल हेल्थ पॉलिसी की भी आवश्यकता है। कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल हेल्थ पॉलिसी का मतलब ये है कि एक ऐसी हेल्थ पॉलिसी जो सभी चीज़ों को समाहित करती हो। कि किन चीज़ों को समाहित करती हो? वो सरकारी हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल और साथ ही साथ जो कि हेल्थ से जुड़े हुए जितने भी विभाग, जितने मंत्रालय, जितने भी उससे जुड़े हुए समूह हैं, संगठन है, सबको जोड़कर कवर करती हो। वर्तमान समय में आप देखिए कि क्या हो रहा है। हो ये रहा है कि जो कि हेल्थ को लेकर सरकार रेगुलेटरी तो ज़रूर जारी कर रही है, अपने जो है कि नियमों को ज़रूर आगे कर रही है, बावजूद इसके आपने बहुत कम जो है कि प्राइवेट हॉस्पिटल खुले हुए देखे होंगे। और उससे क्या हो रहा है, लोग कोरोना की वजह से तो परेशान हैं ही हैं, लेकिन बहुत से लोगों को जो है कि कई प्रकार की अन्य बीमारियाँ हैं जो कि सामान्यतः लोग चेकअप कराने के लिए जाते थे, वह अब पूर्ति नहीं हो पा रही। अर्थात इस समय जो डेथ रेट बढ़ रही है उसके पीछे एक प्रमुख कारण कोरोना वायरस ही नहीं है, बल्कि अन्य बीमारियों के कारण होने वाली डेथ है, जिसको हम प्राइवेट सेक्टर को भी अगर हॉस्पिटल्स को भी खोले रखते और उनका भी हमने यूज करने का कोई mechanism, comprehensive mechanism national health policy के रूप में पहले से ही विकसित कर लिया होता, तो आज हमें यह इंश्योर करने की ज़रूरत नहीं होती कि हमारे पास मेडिकल फैसिलिटी कम है। साथ ही साथ एक चीज़ और देखना होगा कि वर्तमान समय में जो प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल हैं उनको हमें ओपन करने की आवश्यकता है। आप देख लीजिए रेलवे के साथ साथ हर मंत्रालय अपने स्तर पर जो है कि अस्पताल बनाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन आप सोचिए जो प्राइवेट हॉस्पिटल हैं उनका पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा है, क्यों नहीं सरकार उनको टेक ओवर करे जैसा कि स्पेन में किया गया है। तो इसलिए हमें थोड़ा सा यहाँ पर सोचने की ज़रूरत है। आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान जैसे कुछ राज्यों ने, एक आध दो राज्य और होंगे, इन्होंने प्राइवेट सेक्टर का सहारा लिया है, लेकिन पूरे देश के स्तर पर हम इस प्रयास को पूरा हम लोग नहीं मान सकते। तीसरे स्टेज पे हमें थोड़ा सा ये भी करना होगा कि लोगों को स्वास्थ्य बीमा जो है कि कवर प्रदान करना होगा। अर्थात स्वास्थ्य बीमा का मतलब ये होता है कि आपको पाँच लाख दस लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा मिला। तो वर्तमान सरकार समय में अगर आप देखिए तो उस समय क्या हो रहा है कि एक व्यक्ति को अगर कोरोना है और टेस्ट कराने जाता है तो उसको लगभग पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार रुपये का खर्च आएगा। ये वो सिर्फ एक टेस्ट का, बाकी अन्य खर्च भी अलग है। ऐसे समय में अगर व्यक्तियों का क्या होता है, मेडिकल बीमा होता तो इससे उनको काफ़ी लाभ मिलता, उनको तुरंत पैसे खर्च नहीं करने होते, सरकार के खर्चे भी बचते। इसलिए थोड़ा सा हमें क्या करना होगा, स्वास्थ्य बीमा प्रदान करना होगा। प्राइवेट सेक्टर के अस्पतालों को इस समय जो है कि जो टेस्ट हो रहे हैं उनको उसमें शामिल करना होगा और वहाँ पर निःशुल्क कोरोना टेस्ट और उपचार की सुविधा देने का प्रस्ताव मेरे तरफ से लगता है सरकार को लेके आना चाहिए। वो इसलिए लेके आना चाहिए कि आप एक चीज़ देखिए कि जब लॉकडाउन हुआ तो जो लोग सड़कों पर पैदल रिक्शों से और पैदल जा रहे थे, वह किस लिए जा रहे थे। कुछ लोगों का ये होगा कि हम यहाँ पर अकेले बैठ के क्या करेंगे, घर पे रहेंगे स्वस्थ, लेकिन एक मुख्य जो उनकी समस्या थी वह आजीविका की थी और उनके पास इतने पैसे नहीं रहते। और ये कोरोना जैसी बीमारी से तो अपने आप में एक डर है, तो लोग पहली बात तो अगर वो संक्रमित भी हैं तो उनके पास फाइनेंशियल कंडीशन उनकी ठीक नहीं है, कई प्रकार को लेकर वो डरे हुए हैं। तो हमें क्या करना था, अगर हम इनकी मेडिकल फैसिलिटी अच्छी रखते, इनको बीमा पहले से दिए होते, इनकी मेडिकल लिटरेसी अच्छी रहती, और साथ ही साथ अगर हम अभी कह दें कि आप कोरोना टेस्ट बिल्कुल निःशुल्क है, सरकार इनका वहन करेगी और आप अपने समीपवर्ती प्राइवेट हॉस्पिटल में जाकर भी चेकअप करवा सकते हैं, तो मेरा मानना है इससे क्या होगा, लोगों का मेडिकल में जो है कि थोड़ा सा जो कंट्रीब्यूशन है वह ज़्यादा बढ़ेगा। एक विकल्प हम और अपना सकते हैं, वह है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में हम covid 19 को भी शामिल कर सकते हैं, जिसको अभी शामिल नहीं किया गया है। आने वाले समय में अगर शामिल कर लिया जाता है तो अच्छा है। इसके तहत आपको पता है एक परिवार को 5 लाख का जो है कि कवर दिया जाता है कि आप जाइए और अपना इलाज करा सकते हैं 5 लाख तक। तो मेरा मानना है कि covid 19 को भी इसमें जो है कि शामिल कर देना चाहिए। और फिर से मैं वही कहूँगा कि सरकार, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, सबकी अपनी लिमिटेशन है, सबके पास मेडिकल हॉस्पिटलिटी इतनी ज़्यादा नहीं है, इसलिए प्राइवेट सेक्टर को इसमें शामिल किया जाए। हालांकि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में एक दिक्कत यह है कि ये सिर्फ गरीबों व्यक्तियों को इसका फ़ायदा मिलता है, इसलिए थोड़ा सा जो मिडिल क्लास है उसके विषय में भी हम सोचकर हमें थोड़ा सा कदम बढ़ाने की ज़रूरत है। जैसा कि मैंने बताया कि स्पेन में प्राइवेट हॉस्पिटल को टेक ओवर कर लिया सरकार ने, वहाँ पे अपने डॉक्टर्स अपने जो है अधिकारी बैठा दिए हैं और जो भी उनका होगा जब वो बाद में जो है कि हॉस्पिटल को प्राइवेट सेक्टर को सौंपा जाएगा तो सरकार जो है कि जो भी उस सरकार को लगता है उसको कुछ कंपनसेशन दे सकते हैं या उसकी फैसिलिटी उनका जो सुविधा लिया है उसका कुछ पे किया जा सकता है। भारत में भी जहाँ पर आप देखेंगे तो सरकारी हॉस्पिटल तो कम दिखाई देते हैं, प्राइवेट तो आपको हर गली मोहल्ले में दिख जाएंगे, तो उनका टेक ओवर कर लेना चाहिए, मेरा ये मानना है। खास करके जब इस प्रकार की महामारी और आपदा का समय है तब तो ज़रूर करना चाहिए। एक काम और किया जाना चाहिए जो अभी किया जा रहा है लेकिन वो बहुत बड़े स्तर पर नहीं किया जा रहा है। आप देख रहे हैं डॉक्टर्स के, नर्स की और साथ ही साथ जो मेडिकल हेल्पर होते हैं उनकी कमी है। तो जिन लोगों के पास कभी मेडिकल डिप्लोमा हो या उनको जानकारी हो और जो लोग स्वयं एक वॉलंटियर के रूप में अपनी सर्विस देना चाहते हैं उनका वॉलंटियर के रूप में प्रयोग किया जाना चाहिए। और यह जो प्रयोग किया जाना चाहिए इससे क्या होगा, जब हर एक गली हर एक मोहल्ले का व्यक्ति उस प्रोफेशन से जुड़ा होगा, उस संस्था से जुड़ा होगा, तो लोगों का भरोसा बढ़ेगा कि हाँ हमारे पहचान का चिंटू मिंटू समथिंग कोई वहाँ पर हम है और वह संभाल लेगा। तो इस प्रकार का थोड़ा सा हमें जो है कि सोचने की भी ज़रूरत है। भविष्य के लिए हम सेंट्रल मेडिकल सर्विस प्रोवाइडर का एक डेटाबेस बनाकर तैयार रखें, जैसे कि हम लोग जिनको कोई डिप्लोमा ले रहा है, आपने देखा होगा जो फर्स्ट एड के कोर्स कराए जाते हैं, इस प्रकार के जो कोर्सेज होते हैं, तो इससे क्या होगा कि जब हमारे पास ऐसी कोई महामारी, कोई आपदा आती है तो हम तुरंत उन लोगों से कनेक्ट हो सकते हैं जो कि अभी हम नहीं हो पा रहे हैं। सरकार जो है कि केंद्र के साथ साथ राज्य सरकार भी इसके लिए लोगों से अपील कर रही है, लोग अपनी स्वेच्छा से आ भी रहे हैं, लेकिन हमें ज़रूरत है कि सभी लोगों तक सूचना पहुंचाएं कि सरकार उनसे क्या उम्मीद करती है। अपने आप देखते हम लोग काफ़ी ज़्यादा लोग निकल कर आ सकते थे। इसलिए सेंट्रल मेडिकल सर्विस प्रोवाइडर अर्थात जो भी मेडिकल की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं या करते हैं, उनका हमारा एक डेटाबेस होना चाहिए। साथ ही साथ टेलीमेडिसिन, टेलीमेडिसिन में क्या होता है कि एक डॉक्टर जो है कि इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से और जो है कि प्रस्तुत होता है और वो बताता है कि आप इस तरह से ये चीज़ों को कीजिए, इस तरह से ये बीमारी हो सकती। तो टेलीमेडिसिन जो कि अभी व्यवहारिक रूप धरातल पर नहीं उतर पाई है इंडिया में, इसको व्यवहारिक रूप दिया जाना चाहिए। अर्थात मान लीजिए एम्स का डॉक्टर एक जगह बैठ के और जितने प्राइवेट हॉस्पिटल हैं सबको गाइड कर सकता है, तो इस तब कर सकता है जब हमने टेलीमेडिसिन के तहत सभी हॉस्पिटल्स को एक दूसरे से जोड़ा होता। तो ये पूरा जो टॉपिक था इसको हमने डिस्कस किया। अब आइए हम बात करते हैं covid 19 की वैक्सीन का टेस्ट कांगो। कांगो यहाँ पर ध्यान दीजिए डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है। वह देखिए, देखिए जैसे आपके इस स्क्रीन पर देखिए एक जो है कि ये इमेज दिखाई दे रही है, जो देखिए अब मैं आपको बड़ा कर रहा हूँ, ये देखिए आपको कॉन्गो ये नज़र आ रहा है। तो आप ये जो कॉन्गो देख पा रहे हैं इसी की मैं बात कर रहा हूँ। और देखिए यहाँ पर एक द इंडियन एक्सप्रेस का एक जो है कि लेख है और इसमें दिखा है the utter racism US Canada और China to produce covid 19 vaccine but in testing in Congo. अर्थात यह जो देश हैं, यूएस है, कनाडा है और चीन है, यह देश जो है कि वैक्सीन बना रहे हैं covid 19 के लिए, लेकिन इसका जो टेस्ट कर रहे हैं वो कॉन्गो में कर रहे हैं। और एक प्रकार के रेसिज्म, रेसिज्म अर्थात एक तरह का जो है कि भेदभाव के रूप में आप इसको देखते हैं, इस प्रकार के रेसिज्म शब्द इसके लिए यूज किया गया है। तो एक एक चीज़ को मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ कि आखिर रेसिज्म शब्द इसके लिए क्यों यूज किया जा रहा है और इस पूरा मामला है क्या। तो देखिए सबसे पहले Democratic Republic of the Congo, जिसको आप डी आर कॉन्गो के नाम से, अर्थात डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो का शॉर्ट फॉर्म है डी आर कॉन्गो, ये मध्य अफ्रीका में स्थित एक गरीब देश है। आप देख पा रहे होंगे यह देश है। अगर आप इक्वेटर की कंडीशन को जानते होंगे तो आपको पता होगा इक्वेटर यहीं कहीं पास से गुजरती है और कहीं पास से नहीं गुजरती, आपने आपको पता ही है इस देश से होकर गुजर। यह जो देश है ये सब सहारा अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है। सब सहारा मतलब सहारा के दक्षिण में पास में ये जो लोकेशन है आ, सहारा के दक्षिण में, वह उसका सबसे बड़ा देश है। इसकी राजधानी आपको पता है किंशासा है।
अब ये यहाँ की जो जनसंख्या है वह लगभग चौरासी मिलियन है और विश्व जनसंख्या में जो इसका स्थान है वह सोलहवां है। चूँकि यह देश जो है कि विषुवत रेखीय जलवायु में स्थित है और इसके कारण विषुवत रेखीय जलवायु जो क्षेत्र होता है मानव के अनुकूल नहीं होता। आपको पता है यहाँ पे वर्ष भर गर्मी पड़ती है और वर्षा प्रतिदिन होती है, तो इससे क्या होता है वायुमंडल में बहुत उमस रहता है, चिपचिपापन रहता है। तो आप खुद देखिए जब गर्मी में खूब गर्मी पड़ती है, बारिश ना हो और बहुत उमस वाला माहौल जब मौसम रहता है तो आप कितना अच्छा फील करते हैं। तो यहाँ पे क्या है, पहले से ही मानवीय स्वास्थ्य के अनुकूल यहाँ का क्लाइमेट नहीं है और इसी के कारण यहाँ पे जो प्राकृतिक मृत्यु दर है, अर्थात अपने आप मृत्यु होना, जो ना किसी आपदा के कारण नहीं, अपने आप जो मृत्यु होती है उसको प्राकृतिक मृत्यु दर बोलते हैं, वो उच्च है। उच्च मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में होती है। अभी यह जो पूरा घटनाक्रम जुड़ेगा वो covid 19 से जुड़ेगा, लेकिन इससे पहले भी ये देश जो कि इबोला वायरस से प्रभावित रहा है और कई मौत यहाँ पर पहले भी हो चुकी हैं। अर्थात यहाँ का ना जलवायु मानव के अनुकूल है और ये सबसे पहली बात है गरीब देश है जहाँ की मेडिकल फैसिलिटी बहुत पिछड़ी हुई है। एक यहाँ पे जनजातीय समुदायों का क्षेत्र है, यहाँ पे कई छोटे-छोटे जनजातीय समुदाय मिलेंगे और आपस में संघर्ष करते रहते हैं। यहाँ पर नदियों का आपको बहुत बड़ा जाल मिलेगा, आपको यहाँ घने जंगल मिलेंगे जिससे ट्रांसपोर्टेशन विकसित नहीं हो पाता। अब इस देश में क्या हो रहा है कि covid 19 का प्रसार तेज़ी से हो रहा है। अभी देखिए मैं अभी यहाँ पे मेडिकल जो वैक्सीन का टेस्ट है उस पर नहीं आया, मैं आपको एक बैकग्राउंड बता रहा हूँ कि देखिए टॉपिक कितना घातक है। घातक इसलिए कि थोड़ा सा देशों को सोचना चाहिए कि जो देश गरीब है उसको ऐसे तो मेरा जहाँ तक मानना है उसके साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए। covid 19 का प्रसार यहाँ पे तेज़ी से हो रहा है और जिससे निपटने के लिए इन्होंने वैश्विक सहयोग मांगा था और विश्व बैंक ने आ, कल ही इस पर जो है कि लगभग 50 मिलियन डॉलर की अपनी सहायता राशि प्रदान की है। और इसलिए प्रदान की है क्योंकि यहाँ का स्वास्थ्य और चिकित्सा क्षेत्र बहुत पिछड़ा हुआ है, ये इसको दुरुस्त कर सके। यहाँ का जो यहाँ के जो एक्स प्रेसिडेंट थे वह तो योम्बी ओपोंगो, इनकी मृत्यु कोरोना वायरस की वजह से हो गई, इसलिए यह देश चर्चा में बना रहा था। सोचिए अपने एक्स प्रेसिडेंट को यह नहीं बचा पाए तो आप समझ सकते हैं कि मेडिकल फैसिलिटी यह कितनी जो है कि पिछड़ी हुई है। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि इबोला वायरस का प्रकोप रहा है और इबोला वायरस का जो दूसरा वैक्सीन का परीक्षण और प्रयोग यहाँ पे कुछ समय पहले अर्थात लगभग छः से सात महीने पहले यहाँ पर प्रारंभ हुआ था। और इस तरह से वहाँ पर पहले से ही एक जो इबोला वायरस का एक वैक्सीन, नया वैक्सीन बनाया था, उसकी टेस्टिंग चल रही थी। अब यहाँ पे क्या हुआ, covid 19 के वैक्सीन के टेस्ट के कारण यह देश चर्चा में बना हुआ, अर्थात यूएसए, चीन, कनाडा के द्वारा जो covid 19 वैक्सीन का यहाँ पर निर्माण जो किया जाएगा अपने देश में, उसका लाकर यहाँ पर जो है कि परीक्षण किया जाएगा। इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए यूएसए, चीन या कनाडा के लेबोरेटरी में कोई वैक्सीन बना, तो वैक्सीन को क्या किया जाएगा, इस देश में, में लाया जाएगा और दो चार सौ पाँच सौ लोगों को चुना जाएगा, उनको इंजेक्ट किया जाएगा, अर्थात उनको वैक्सीन दिया जाएगा। और वह जो वैक्सीन दिया जाएगा वो स्वस्थ लोगों में दिया जाएगा, अर्थात जो कोरोना से प्रभावित नहीं है। और जब वह स्वस्थ लोगों में दिया जाएगा तो कुछ समय बाद उनको फिर से कोरोना के संपर्क में लाया जाएगा और कोरोना के संपर्क में लाकर यह चेक किया जाएगा कि आखिर वह व्यक्ति इससे अपने आप को सुरक्षित कर पाता है कि नहीं, अर्थात जो वैक्सीन उस व्यक्ति ने लिया है उसका असर है या नहीं, या फिर से वो कोरोना से अभी किस तरह से लड़ पा रहा है, क्या उसको और दवाओं की ज़रूरत है। तो इस प्रकार का टेस्ट किया जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं एक छोटा सा बताऊँ, आपको एक तरीका बताता हूँ कि मान लीजिए कोई एक जो है कि कोई बाम बनाया, मलहम बनाया मान लीजिए, और उसको कि वह स्किन पर किस प्रकार का असर करेगा। तो यहाँ के लोगों को क्या किया जाएगा, पहले इस वैक्सीन को दिया जाएगा और फिर उनको कोरोना के संपर्क में लाया जाएगा, फिर देखा जाएगा कि आखिर वैक्सीन अपने सभी उद्देश्यों को पूरा कर पा रही है कि नहीं कर पा रही। और वैक्सीन का प्रयोग क्यों करते हैं कि जिससे शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र इससे लड़ने में सक्षम हो जाए, और लड़ने में सक्षम हो रहा है या नहीं हो रहा उसके लिए क्या करेंगे, टेस्ट करेंगे। अब देख रही हो क्या रहा है कि इसके लिए इन्होंने देश कौन सा चुना है, वह है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो, जो कि पहले से ही गरीब है, पहले से ही कोरोना वायरस, इबोला वायरस जैसे बीमारी से लड़ रहा है, जहाँ की क्लाइमेट पहले से ही क्या है, काफ़ी एडवर्स है, काफ़ी प्रतिकूल है। इसलिए वैश्विक रूप में इस जो है कि जो देश हैं, अधिकांश देश इस बात की आलोचना कर रहे हैं। बहुत से एनजीओ अर्जुन ने जो है कि ये इसको गलत बताया है। अब आप प्रश्न करेंगे कि आखिर फिर इसमें किया ही क्यों जा रहा है, ये देश कर ही क्यों नहीं। इसके पीछे का कारण सिर्फ और सिर्फ यह है कि जो भी टेस्ट कराया जाएगा तो प्रत्येक टेस्ट के लिए कुछ रकम दी जाएगी। एक गरीब देश से है और गरीब देश होने के कारण उसको ऑफर करेंगे ये देशों की कंपनियाँ, वैक्सीन बनाने वाली कंपनियाँ, कि हम प्रत्येक व्यक्ति इतना देंगे और आप क्या करिए, अपने यहाँ टेस्ट कराइए। आप खुद समझिए, एक अगर अमेरिका में 400 से 500 लोगों के ऊपर वैक्सीन का प्रयोग किया जाए और यह वैक्सीन देखिए प्रयोग के स्तर से गुजरेगी, ऐसा नहीं है कि वैक्सीन जो पहली बार बनाई जा रही है वो परफेक्ट होगी। अर्थात मान लीजिए ये 400 से 500 स्वस्थ लोग थे डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के, और इनको दिया गया वैक्सीन और फिर इनको कोरोना के संपर्क में लाया और फिर ये भी कोरोना से संक्रमित हो गए, तो क्या होगा, ये चैन फिर से बढ़ जाएगी। अमेरिका अपने यहाँ नहीं कर रहा, चीन अपने यहाँ नहीं कर रहा, कनाडा अपने यहाँ पर नहीं कर रहा और कहाँ कर रहा है, यहाँ पर। अब देखिए यह देश पहले से गरीब है, फिर से अगर कोरोना की चपेट में दोबारा आ गया तो क्या होगा, आप समझ सकते हैं कि कितना घातक होगा। हालांकि आपको पता है कुछ समय पहले ही लगभग एक महीने पहले ही लगभग अमेरिका में एक महिला ने अपने ऊपर इस वैक्सीन का प्रयोग करने का एक टीका लगवाया था, लेकिन वो बहुत छोटे लेवल पे। यहाँ पर क्या होगा, एक जो कि फाइनल टेस्टिंग होगी अर्थात बड़ी मात्रा में होगी। तो इसको लेकर जो है कि देश कह रहे हैं कि जिन देशों की कंपनियां, जिन देशों का वैक्सीन आप अपने यहाँ करो, किसी ऐसे गरीब देश पर इसका प्रयोग मत करो जो कि जिसकी मेडिकल फैसिलिटी ऑलरेडी पिछड़ी हुई है और कहीं फिर से यहाँ पे कोरोना वायरस का आउटब्रेक हो गया तो काफ़ी घातित हो। इसलिए कुछ समय से इसको नैतिकता के खिलाफ भी मान रहे हैं, क्योंकि गरीबी और उच्च मृत्यु दर होने के बावजूद अगर आप ये कदम उठा रहे हैं तो काफ़ी कठिन है। और इसमें जो टेस्ट होगा यह जुलाई अगस्त से प्रारंभ होगा। और लोग इसलिए कह रहे हैं कि जो यह देश है, इन लोगों ने इस देश को इसलिए चुना है कि इन्होंने देखिए पहली बात तो क्या है, गरीब देश है, तैयार हो गया, और दूसरा ये है कि इन लोगों का यह कहना है चूँकि यह देश काफ़ी पिछड़ा हुआ है और यहाँ पर क्या है, साफ़ सफाई नहीं रहता, पानी भरा रहता है, वहाँ पर अन्य प्रकार के वायरस का प्रभाव है। अब देखिए अर्थात पहले से ही साफ़ सफाई नहीं रखा जाता और यहाँ पर वायरस का प्रसार तेज़ी से हो सकता है। तो इनका मानना है कि अगर हम इस देश में इस वायरस से निपटने के लिए वैक्सीन को जो है कि हंड्रेड परसेंट अच्छा बना पाए तो किसी भी देश में यह काम कर जाएगी, क्योंकि अन्य देशों की तो स्थिति इससे सामान्यतः अच्छी है और इसलिए हम सबसे ख़राब कंडीशन को चुन रहे हैं। हालांकि मुझे इस तर्क में ज़्यादा दम नहीं लगता, मेरा तो मानना यही है कि इन्होंने बस इसलिए चुना होगा क्योंकि यह जो है कि एक पिछड़ा देश है। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है स्टूडेंट, जैसे मैंने इबोला वायरस के वैक्सीन का बताया, मलेरिया के वैक्सीन, अर्थात जितनी वैक्सीन बनती हैं अधिकांश वैक्सीन का जो टेस्ट होता है वो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ही होता है, क्योंकि अफ्रीका कॉन्टिनेंट के जो देश हैं वह अभी विकसित नहीं हैं, पिछड़े हुए हैं, गरीब हैं। और इसी के लिए कई समीक्षक यह कह रहे हैं कि आप अफ्रीका कॉन्टिनेंट को एक टेस्टिंग, वैक्सीन टेस्टिंग जो है कि कॉन्टिनेंट मत बनाइए, यह नैतिकता, यह मोराल के खिलाफ है। तो स्टूडेंट ये था तीनों टॉपिक जो मैंने अपनी तरफ से एक्सप्लेन करने का प्रयास किया। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.